हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying की आज की इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि आप दुनिया के दूसरे देशों से ट्रैवल करके यदि भारत में आ रहे हैं तो भारत के किस Airport पर अब आपका कंपलसरी कोरोना वायरस का टेस्ट किया जा रहा है। और इसके साथ साथ ये भी जानेंगे कि बढ़ते हुए ओमिक्रॉन के केसेस की वजह से भारत से यदि आप दुनिया के दूसरे देशों में ट्रैवल करके जाएंगे तो अब यहाँ पर फ्लाइट की टिकट कौन से देश के लिए सस्ती हो गई है और साथ ही साथ यहाँ पर यूएस, यूके और फ्रांस से फ्लाइटों को लेकर क्या जरूरी खबरें सामने आ रही है, ये सारी खबरें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखें ताकि आ रही इन सारी लेटेस्ट खबरों की जानकारी आप सभी लोगों को मिल सके। तो सबसे पहले यहाँ पर ये जान लेते हैं कि यदि आप दुनिया के दूसरे देशों से ट्रैवल करके भारत के Mumbai Airport पर आ रहे हैं तो अब आपका यहाँ पर आने के बाद कंपलसरी कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, भले ही आप अपने साथ कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर ही ट्रैवल क्यों ना कर रहे हो, तो भी यदि आप Mumbai Airport पर आएंगे तो अब आपका यहाँ पर आने के बाद कंपलसरी कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा। इससे पहले Mumbai Airport पर यह नियम था कि यदि आप रिस्क वाली कंट्री से ट्रैवल करके Mumbai Airport पर आ रहे हैं या फिर UAE से ट्रैवल करके Mumbai Airport पर आ रहे हैं तो ही आप लोगों का कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाता था। लेकिन आज से यहाँ पर एक नया नियम लागू कर दिया गया है, जिस नियम के तहत यदि आप दुनिया के किसी भी देश से ट्रैवल करके Mumbai Airport पर आएंगे तो अब आपका यहाँ पर आने के बाद कंपलसरी कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा। और इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि ये कोरोना वायरस का जो टेस्ट किया जाएगा इसका खर्चा आप सभी लोगों को खुद से ही पे करना होगा। इसके साथ साथ दोस्तों अगली खबर यहाँ पर भारत में कोरोना वायरस केसेस को लेकर जान लेते हैं। तो भारत में आज नए कोरोना के केसेस अट्ठावन हज़ार से ऊपर रिपोर्ट किए गए हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा कोरोना के केसेस मुंबई से सामने आए हैं, जहां पर दस हज़ार से अधिक कोरोना वायरस के केसेस सामने आए हैं और दिल्ली में इस समय पाँच हज़ार चार सौ से ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस सामने आए हैं। आपको बता दें कि इसी को देखते हुए अब यहाँ पर भारत के कई सारे राज्यों में वीकेंड लॉकडाउन के साथ साथ अब नाइट कर्फ्यू भी लगाया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों अगली खबर यहाँ पर यूरोपियन कंट्री से आ रही है। आपको बता दें कि यूरोपियन कंट्री से ये खबर सामने आ रही है कि वहाँ पर अब लोगों को बूस्टर डोज भी लगानी शुरू हो गई है। जी हाँ दोस्तों, हर तीन में से एक व्यक्ति को बूस्टर डोज लगाई जा चुकी है। अगर बात करें भारत की तो भारत में बूस्टर डोज की शुरुआत 10 जनवरी से की जा रही है, जहां पर भारत में 10 जनवरी के बाद ऐसे लोगों को बूस्टर डोज लगाई जाएगी जिन लोगों की उम्र 60 साल से ज़्यादा होगी। इसके अलावा बात करें यूके, यूएस और फ्रांस की तो इस समय इन तीनों देशों में सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस सामने आ रहे हैं और इसका सबसे बड़ा कारण यहाँ पर ओमिक्रॉन वेरिएंट बताया जा रहा है। इस ओमिक्रॉन वेरिएंट के कारण ही इस समय यूएस, यूके और फ्रांस और इसके अलावा और भी यूरोपियन देशों में कोरोना वायरस के सबसे हाईएस्ट केसेस रिपोर्ट किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ अगली खबर यहाँ पर दुबई जाने वाले लोगों को लेकर जान लेते हैं। तो, तो जो लोग भी भारत से दुबई ट्रैवल करके जाना चाहते हैं उन सभी लोगों के लिए अब यहाँ पर अच्छी खबर आ चुकी है, क्योंकि बढ़ रहे ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए अब बहुत कम लोग दुबई के लिए ट्रैवल करके जा रहे हैं, जिस कारण से वहाँ की जो Flight Ticket है वो काफ़ी सस्ती हो गई है। तो दोस्तों यदि आप भारत से दुबई ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो अब आपकी फ़्लाइट केवल पंद्रह और सोलह हज़ार रुपये में ही मिल जाएगी, जिससे कि आप भारत से दुबई अब आसानी से ट्रैवल करके जा सकेंगे। तो दोस्तों, ये थी आज की इंटरनेशनल फ्लाइट से जुड़ी हुई कुछ बेहद जरूरी और काम की खबरें। वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और ऐसी ही लेटेस्ट खबरों को यदि आप रेगुलर बेसिस पर जानना चाहते हैं तो चैनल को जरूर फॉलो करके रखें।